हेलो, नमस्कार, मेरा नाम दलबीर है और मेरे इस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मेरे इस यूट्यूब चैनल का नाम indiantechnicalfarming है और आज मैं आपके लिए खेती से जुड़ी एक नई वीडियो लेकर आया हूँ। इस वीडियो में मैं आज आपको बताता हूँ कि बाजरा की बिजाई के समय कौन-कौन सी सावधानी रखें जिससे कि बीज का अंकुरण 100% तक हो, जिससे कि हमें कम खर्च व कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा फसल की पैदावार प्राप्त हो, जिससे कि हमें एक अच्छी इनकम प्राप्त हो। इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें ताकि आपको खेती से जुड़ी सभी जानकारी प्राप्त हो। अगर आप चैनल पर नए हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर तथा चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि अन्य किसानों को खेती से जुड़ी सभी जानकारी प्राप्त हो और आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चलो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हेलो, नमस्कार सभी किसान भाइयों का indiantechnicalfarming में आज आपका स्वागत है। आज मैं आपको छियासी एम चौरासी पायनियर की हाइब्रिड वैरायटी के बारे में आज मैं आपको बताऊंगा। यह पायनियर की छियालीस एम चौरासी वैरायटी पायनियर की हाइब्रिड किस्म है। यह किस्म खरीफ और जायद के लिए उपयुक्त है और यह सूखा सहन करने की क्षमता रखती है। इसके पौधों की हाइट साढ़े छः से साढ़े सात फीट तक रहती है तथा इसका पौधा लगभग कटाई तक पूरी तरह हरा रहता है। यह वैरायटी पिचहत्तर से अस्सी दिनों में पककर तैयार हो जाती है। इस वैरायटी का तना मजबूत, जड़तंत्र गहरा तथा फैला हुआ होता है। छियासी एम चौरासी पायनियर की हाइब्रिड वैरायटी में पुष्प अवस्था चालीस दिनों के बाद शुरू हो जाती है। छियासी एम चौरासी वैरायटी का सिट्टा रोएदार दानों से कसा हुआ, इसकी सिट्टे की हाइट पैंतीस से बयालीस सेंटीमीटर होती है और यह एक समान ऊंचाई की होते हैं। छियासी एम चौरासी पायनियर की हाइब्रिड वैरायटी की पैदावार की बात करें तो इसकी पैदावार की क्षमता बत्तीस से पैंतीस क्विंटल प्रति हेक्टेयर होती है। और इसके सूखे चारे की बात करें तो अस्सी से नब्बे क्विंटल सूखा हरा चारा हमें देखने को मिलता है। छियासी एम चौरासी वैरायटी, यह वैरायटी जोगिया और डाउनी मिल्ड्यू रोग के प्रति अवरोधी किस्म है। किसान साथियों, छियासी एम चौरासी वैरायटी अधिक पैदावार देने की क्षमता रखती है। इसकी बिजाई की हम बात करें तो पौधे से पौधे की दूरी पंद्रह सेंटीमीटर और लाइन से लाइन की दूरी पैंतालीस सेंटीमीटर रखना होता है। लगभग एक हेक्टेयर में लगभग दो लाख के करीब पौधों की जरूरत होती है। छियासी एम चौरासी की वैरायटी का दाना मोटा तथा भूरे रंग का होता है। इसकी पैदावार अच्छी होती है। अगर आप ज़्यादा पैदावार लेना चाहते हो तो इसकी अगेती बिजाई शुरू करें। अगर आप इसकी पछेती बिजाई करते हो तो इसकी पैदावार पर असर पड़ता है। अगर मेरी यह आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और indiantechnicalfarming चैनल को सब्सक्राइब करें। जय जवान जय किसान, धन्यवाद।
बाजरे की खेती की पूरी जानकारी। बाजरे की खेती सिंचित तथा असिंचित क्षेत्रों में की जाती है। अधिक बाजरे का उत्पादन और लाभ हेतु उन्नत तकनीकें अपनाना आवश्यक है। भारत दुनिया का अग्रणी बाजरा उत्पादक देश है। यहाँ लगभग पिचासी लाख हेक्टेयर क्षेत्र में बाजरा की खेती की जाती है, जिसमें से सतासी प्रतिशत क्षेत्र राजस्थान, महाराष्ट्र, गुजरात, उत्तर प्रदेश एवं हरियाणा राज्यों में है। देश के शुष्क तथा अशुष्क क्षेत्रों में यह प्रमुख खाद्य है और साथ ही पशुओं के पौष्टिक चारा उत्पादन के लिए भी बाजरे की खेती की जाती है। पोषण की दृष्टि से जहाँ इसके दाने में अपेक्षाकृत अधिक प्रोटीन, वसा मिलती है, वहीं कार्बोहाइड्रेट, खनिज तत्व, कैल्शियम, कैरोटीन, riboflavin, vitamin B और नियासिन, विटामिन बी सिक्स भी प्रचुर मात्रा में पाई जाती है। गेहूं एवं चावल के अपेक्षा बाजरे में यह लौह तत्व भी अधिक होता है। अधिक ऊर्जा होने के कारण बाजरे को सर्दियों के मौसम में खाने में अधिक उपयोग किया जाता है। बाजरा के चारे में प्रोटीन, कैल्शियम, फॉस्फोरस और खनिज लवण उपयुक्त मात्रा में एवं हाइड्रोरासायनिक अम्ल सुरक्षित मात्रा में पाया जाता है। भारत के कुल बाजरा क्षेत्र का लगभग पचासी प्रतिशत क्षेत्र असिंचित है, जिससे कि मानसून की अनिश्चितता की तरह बाजरा की उत्पादकता में भी उतार चढ़ाव रहता है। इसके अतिरिक्त कुछ रोगों और कीटों का प्रकोप एवं वैज्ञानिक तरीके से फसल प्रबंधन नहीं होने से इस फसल की पैदावार अन्य खरीफ की अनाज वाली फसलों की तुलना में कम हो जाती है। परंतु यदि सही किस्म का चुनाव और खेती के लिए उन्नत तकनीकें और पौध संरक्षण तकनीकें या अपनाया जाए तो बाजरा की पैदावार में उल्लेखनीय वृद्धि की जा सकती है। इसमें बाजरा से जुड़ी खेती की जानकारी का उल्लेख है। बाजरे से जुड़ी खेती की हर जानकारी। नंबर एक, उपयुक्त समय। नंबर दो, खेत का चुनाव। नंबर तीन, मिट्टी की जांच। नंबर चार, पानी की जांच, भूमि व जलवायु। नंबर पाँच, खेत की तैयारी। नंबर छः, फसल पद्धतियाँ व फसल चक्कर। नंबर सात, बीज का चुनाव, बीज की उन्नत किस्में, बीज का उपचार, बीज की मात्रा। नंबर आठ, बिजाई या फसल की बुआई। नंबर नौ, सिंचित क्षेत्र तथा बरानी क्षेत्रों में इसकी खेती की जाती है। नंबर दस, जल का प्रबंधन। नंबर ग्यारह, कीट प्रबंधन व रोग प्रबंधन। नंबर बारह, सिंचाई। नंबर तेरह, बाजरे की कटाई। नंबर चौदह, बाजरे की कढ़ाई। नंबर पंद्रह, बाजरे का भंडारण। बाजरे की बिजाई का समय। बाजरे की बिजाई का समय आ गया है। किसान उन्नत किस्म की बिजाई कर मुनाफा कमा सकते हैं। संकर बाजरा का बीज हर साल नया लेकर ही बिजाई करें। सिंचित क्षेत्र में आप इसकी मई माह में बिजाई कर सकते हो। बाजरे की बिजाई जून माह से पंद्रह जुलाई तक कर सकते हैं।
बिजाई से पूर्व बीज को उपचार करना न भूले। बीज उपचार के लिए 10 प्रतिशत नमक के घोल यानी 10 लीटर पानी में एक किलोग्राम नमक में बाजरा में बीज को थोड़ा थोड़ा डालकर हाथ से हिलाए, चेपा के पिंड तथा तैरते हुए पदार्थों को निकाल कर नष्ट कर दे। नीचे बैठे हुए भारी बीजों को साफ पानी से तीन से चार बार अच्छी तरह धोकर छाया में सुखा ले। खेत का चुनाव, इसके बाद हम बाजरा की बिजाई के लिए खेत का चुनाव करते हैं। अगर पहले उस खेत में सरसों की बिजाई की थी तो सरसों के पानों को रोटावेटर की सहायता से एक दो बार अच्छी तरह से जुताई कर दे ताकि सरसों के पाना अच्छी तरह मिट्टी में मिल जाए। फिर आप हैरो की सहायता से उसकी एक दो बार अच्छी तरह जुताई कर दे। फिर आप लेजर लेवलर की सहायता से खेत को समतल कर ताकि खेत की सिंचाई अच्छी तरह से हो सके। मिट्टी की जांच, सबसे पहले अपने खेत की मिट्टी की जांच करवा ले, जिससे हमें यह पता चल जाता है कि मिट्टी में किन किन पोषक तत्वों की कमी है और खेत की मिट्टी किन किन फसलों के लिए उपयुक्त है और इस मिट्टी में कौन कौन सी फसलें उगाई जा सकती है, जैसे गेहूं, चना, अरहर, सरसों, राया, बरसीन, गन्ना, आलू, मक्का, बाजरा, कपास इत्यादि। मिट्टी की जांच से हमें यह पता चल जाता है कि इसका पीएच मान कितना है। पानी की जांच, अगर आप फसल की बिजाई के लिए नहरी पानी का इस्तेमाल करते हैं तो यह सभी प्रकार की फसलों के लिए अच्छा है। अगर आप बारिश के पानी से फसल की सिंचाई करते हैं तो भी यह सभी फसलों के लिए अच्छा है। इसमें बीज का अंकुरण लगभग सौ प्रतिशत तक हो जाता है। अगर आप ट्यूबवेल के पानी से फसलों की बिजाई करते हैं तो इस ट्यूबवेल के पानी की जांच करवाना बहुत ज़रूरी है। अगर ट्यूबवेल का पानी पीने में मीठा है तो इसमें पानी का पीपीएम ज़्यादा हो सकता है और बीज अंकुरण के समय यह एक समस्या बन जाती है। अगर पानी का पीपीएम एक हज़ार से कम है तो यह सभी प्रकार की फसलों के लिए उपयुक्त है और सभी प्रकार की फसलों के लिए अच्छा है और इसमें बीज का अंकुरण सौ प्रतिशत तक हो जाता है। अगर पानी का पीपीएम एक हज़ार से ज़्यादा है तो इसमें बीज का अंकुरण सही तरीके से नहीं हो पाता, इसलिए पानी की जांच करवाना बहुत ज़रूरी है। अब हम बात करते हैं बाजरा की बिजाई के लिए भूमि। बाजरा की फसल सभी अच्छी जल निकास वाली सभी तरह की भूमि में की जा सकती है, परंतु बलुई दोमट मिट्टी इसके लिए सर्वोत्तम है। बाजरे के लिए भारी भूमि कम अनुकूल रहती है और इसकी अधिक उपजाऊ भूमि की आवश्यकता नहीं होती। जलवायु, bajre ki kheti गर्म जलवायु और 400 से 600 मिलीमीटर वर्षा वाले क्षेत्रों में भली भांति की जा सकती है। 32 से सैंतीस सेल्सियस तापमान बाजरे के लिए उपयुक्त माना गया है। यदि पुष्पन अवस्था में वर्षा हो जाए या फुहारों से सिंचाई कर दी जाए तो फूल धुल जाने के कारण बाजरा में दानों का भराव कम हो जाता है। बालियों में दाना भरने की अवस्था में यदि नमी अधिक हो और तापमान कम हो तो अरगट रोग के प्रकोप होने की संभावना ज़्यादा बढ़ जाती है।
फसल पद्धतियाँ। बाजरे की फसल के साथ यदि दलहनी फसल जैसे मूंग, ग्वार, अरहर, मोठ और लोबिया को अंत फसल के रूप में बोया जाए तो न केवल बाजरा के उत्पादन में वृद्धि होती है, बल्कि दलहनों के कारण मिट्टी की उर्वरकता में भी सुधार होता है और अतिरिक्त दाल उत्पादन से कृषकों की आयु में भी वृद्धि होती है। साथ ही दलहन वर्गीय फसलें अधिक नाइट्रोजन स्थिरीकरण करती है, जिससे मिट्टी में नाइट्रोजन बढ़ जाती है। फलस्वरूप उर्वरकों से नाइट्रोजन कम देनी पड़ती है, जिससे कृषि की लागत में बहुत कमी आती है। फसल चक्कर। मिट्टी की उर्वरकता बनाए रखने के लिए फसल चक्कर अपनाना महत्वपूर्ण है। बाजरे के लिए निर्म एक वर्षीय फसल चक्रों को अपनाना चाहिए, जैसे बाजरा गेहूं या जौ, बाजरा सरसों या तारामीरा, बाजरा चना मटर या मसूर, बाजरा गेहूं या सरसों, बाजरा सरसों या ग्रीष्मकालीन मूंग। बाजरा की उन्नत किस्में। अलग अलग राज्यों की बाजरा की उपयुक्त किस्में अलग अलग है, जैसे राजस्थान, महाराष्ट्र, गुजरात, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु। हमें बिजाई के लिए उन्नत किस्मों का ही चुनाव करना चाहिए, क्योंकि ये कम समय व कम खर्च में ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन देती है। हमें बिजाई के लिए उपचारित बीज का ही प्रयोग करना चाहिए। एक एकड़ के लिए बीज की मात्रा लगभग डेढ़ से ढाई किलो पर्याप्त रहती है। यह बीज की वैरायटी पर निर्भर करता है। अगर आप संकर किस्मों के बीज की बिजाई करते हैं तो लगभग एक एकड़ में डेढ़ से दो किलोग्राम बीज की आवश्यकता होती है। हमें बिजाई के समय उपचारित बीजों का ही इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि इससे रोग की संभावना आने की कम रहती है। जैसे हरियाणा के लिए अस्सी दस, अस्सी बीस, पूसा चार सौ तिरालीस, पूसा तीन सौ तिरासी, एच एच बी दो सौ तेईस, एच एच बी दो सौ सोलह, एच एच बी एक सौ सतानवे, एच एच बी सड़सठ इम्प्रूव, एच एच बी एक सौ छियालीस, एच एच बी एक सौ सत्रह वैरायटी है। अलग अलग वैरायटी है, जैसे छियासी एम नब्बे है, पॉइनर छियासी एम अट्ठासी, पॉइनर छियासी एम बयासी, चौरानवे चौवालीस, अलग अलग वैरायटियाँ हैं। ये आप अपने क्षेत्र के हिसाब से प्रयोग कर सकते हैं। इसके बाद हमें अच्छी तरीके से खेत की तैयारी कर लेनी है। गर्मियों में गहरी जुताई करें और उत्तम जल निकास के लिए खेत को समतल कर ले। बाजरा की अच्छी फसल लेने के लिए एक जुताई मिट्टी पलटने वाली हल से करनी चाहिए और इसके बाद दो तीन बार जुताई करके बुआई करनी चाहिए। दीमक तथा लटके प्रकोप वाले क्षेत्रों में 25 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की दर से फोरट अंतिम जुताई से पूर्व डालनी चाहिए। बाजरे की खेती शून्य जुताई विधि द्वारा भी सफलतापूर्वक की जा सकती है। इसलिए खेत को समतल करना तथा मिट्टी पर पूर्व फसल के अवशेषों या अन्य वाष्पिक अवशेषों का आवरण करना रखना लाभप्रद होता है।
अब बात करते हैं फसल की बुआई की। बरानी क्षेत्रों में मानसून की पहली बारिश के साथ ही बाजरे की बुआई कर देनी चाहिए। उत्तरी भारत में बाजरे की बुआई के लिए जुलाई का प्रथम पखवाड़ा सर्वोत्तम है। 25 जुलाई के बाद बुआई करने से 40 से 50 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर प्रतिदिन पैदावार में नुकसान होता है। बुआई के लिए पचास पाँच किलो प्रति हेक्टेयर बीज की आवश्यकता होती है। बाजरे की फसल 45 से 50 सेंटीमीटर की दूरी पर कतारों में बोनी चाहिए। बुआई के 10 से 15 दिन बाद यदि पौधे घने हो तो पौधों की छटाई कर देनी चाहिए और पौधे से पौधे की दूरी 8 से 10 सेंटीमीटर रखनी चाहिए, जिससे प्रति हेक्टेयर क्षेत्र में एक पॉइंट पचहत्तर से दो लाख पौधे प्रति हेक्टेयर प्राप्त हो सके। इस संख्या में पौधे लगाने से बाजरे की अधिकतम उपज ली जा सकती है। फसल की रोपाई, यदि मानसून देरी से आए या किन्हीं कारणों से समय पर बुआई न कर सके तो बाजरे की फसल को देरी से बोने की अपेक्षा उसकी रोपाई करना अधिक लाभप्रद हो गया है। एक हेक्टेयर क्षेत्र में पौध रोपाई के लिए लगभग 500 वर्ग मीटर क्षेत्र में दो से तीन किलोग्राम बीज उपयोग करते हुए जुलाई माह के प्रथम सप्ताह में नर्सरी तैयार करनी चाहिए। पौधे की अच्छी बढ़वार के लिए भली प्रकार से खेत की तैयारी करें और 12 से 15 किलो यूरिया डालें। दो से तीन सप्ताह बाद पौधे की रोपाई मुख्य खेत में करनी चाहिए। जब पौधों को क्यारियों से उखाड़े तब जड़ों की क्षति कम करने के लिए ध्यान रखें कि नर्सरी में पर्याप्त नमी हो। जहाँ तक संभव हो रोपाई वर्षा वाले दिन ही करनी चाहिए। बाजरे की रोपाई के निम्नलिखित लाभ हैं। रोपाई विधि द्वारा बाजरा उगने से जुलाई के तीसरे सप्ताह से अगस्त माह के प्रथम पखवाड़े तक रोपाई कर अच्छी पैदावार ली जा सकती है। बाजरे की रोपाई वाली फसल शीघ्र पकती है और बाद में कम तापमान हो जाने पर भी फसल पर प्रतिकूल प्रभाव नहीं पड़ता है। रोपाई वाली फसल अपेक्षाकृत भारी वर्षा का सामना अच्छी तरह से कर लेती है। रोपाई के समय रोगग्रस्त, कमजोर व बेमेल पौधों को पहचान कर अलग किया जा सकता है। इस प्रकार सभी पौधे स्वस्थ होंगे, बाजरा का उत्पादन भी अधिक होगा और लाभ में वृद्धि होगी। अब बात करते हैं पोषक तत्व प्रबंधन की। सिंचित क्षेत्रों में मिट्टी परीक्षण के आधार पर संतुलित उर्वरकों का प्रयोग करना अधिक लाभप्रद होता है, परंतु यदि मिट्टी जांच परिणाम उपलब्ध नहीं है तो सिंचित क्षेत्रों के लिए नाइट्रोजन 80 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर, फास्फोरस 40 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर और पोटाश 40 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर पर्याप्त रहता है। अगर आप बिरानी क्षेत्र में इसकी बिजाई करते हैं तो 40 से 60 किलोग्राम नाइट्रोजन, फास्फोरस 30 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर और पोटाश 30 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर पर्याप्त है। सिंचित तथा असिंचित क्षेत्रों में जस्ते की कमी हो तो पाँच किलोग्राम जस्ता प्रति हेक्टेयर की दर से दे। जैव उर्वरक जैसे अल्जोस्पिरियम व फास्फोरस घोलक जैसे उर्वरकों के द्वारा बीज उपचार करके बुआई करना फसल के लिए अधिक लाभप्रद होता है। सिंचित व असिंचित दोनों परिस्थितियों में नाइट्रोजन की आधी मात्रा और फास्फोरस व पोटाश जस्ते की पूरी मात्रा लगभग तीन से चार सेंटीमीटर गहराई पर मिट्टी में डालनी चाहिए। नाइट्रोजन की शेष मात्रा बुआई से तीस से पैंतीस दिन बाद मिट्टी में उपयुक्त नमी होने की स्थिति में करनी चाहिए। अगर आप बीज को उपचार करते हैं तो सबसे पहले राइजोबियम, सबसे पहले फंगिसाइड, फिर इंसेक्टिसाइड, फिर राइजोबियम कल्चर से उपचार करते हैं।
सिंचित क्षेत्रों में एक से दो सिंचाई बाजरे की की जा सकती है। ये आप तीस तीस दिन के अंतराल पर कर सकते हो। बिरानी क्षेत्रों में सिंचाई वर्षा के ऊपर निर्भर करती है। अच्छी वर्षा हो जाए तो फसल की सिंचाई अच्छी हो जाती है। जल प्रबंधन, यद्यपि बाजरा की फसल मुख्यतः पुरानी क्षेत्रों में ली जाती है, परंतु फूल आते समय व दाना बनते समय नमी का होना अधिक हानिप्रद है। अतः यदि सिंचाई का स्रोत उपलब्ध हो तो इन अवस्थाओं पर सिंचाई करना लाभप्रद होता है। बाजरा जल भराव से भी प्रभावित होता है, इसलिए जल निकास का समुचित प्रबंध होना आवश्यक है। खरपतवार प्रबंधन, बाजरे की फसल में खरपतवार नियंत्रण के लिए एक किलोग्राम एट्राजिन या पेंडामेलिथियान पचास से पाँच सौ से छह सौ लीटर पानी में घोल मिलाकर प्रति हेक्टेयर दस से छिड़काव करना चाहिए। यह छिड़काव बुआई के बाद अंकुरण से पूर्व करते हैं। इसके साथ साथ बाजरे की बुआई के 20 से 30 दिन बाद खुरपी या कसौले की सहायता से खरपतवारों को निकाल देना चाहिए। अब बात करते हैं कीट प्रबंधन की। नंबर एक दीमक, नंबर दो तना मक्खी, नंबर तीन सफ़ेद लट। दीमक, इस प्रकोप को रोकने के लिए दो किलोग्राम प्रति हेक्टेयर दर से क्लोरीफाइस का पौधे की जड़ों में छिड़काव करें या हल्की वर्षा के समय मिट्टी में मिलाकर बिखेर दे। तना मक्खी, इसकी रोकथाम के लिए पंद्रह किलोग्राम प्रति हेक्टेयर दर से आप फोरेट इस्तेमाल कर सकते हो। नंबर तीन सफ़ेद लट, यह लट पौधे की जड़ों को काटकर फसल के विभिन्न अवस्थाओं में बाजरे को नुकसान पहुंचाती है। इसकी रोकथाम के लिए फ्यूड्रॉन तीन परसेंट या फोरेट दस प्रतिशत दानों को बारह किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की दर से बाजरे की बुआई के समय मिट्टी में डालना चाहिए। अब बात करते हैं रोग प्रबंधन। रोग प्रबंधन में मृत रोमिल आशिता व अरगट होता है। मृत रोमिल आशिता यह रोग हरी बाली वाले रोग या डाउन मिल्डू के नाम से भी जाना जाता है। इसकी रोकथाम के लिए आप सदैव प्रमाणित बीजों का ही उपयोग करें। नंबर दो अरगट, यह रोग बाली बनते समय बाजरे को नुकसान पहुंचाता है। रोगग्रस्त पौधों में बालियों पर शहद जैसी चिपचिपी बूंदें दिखाई देती है। शहद के समान दिखने वाला यह पदार्थ कुछ दिनों बाद सूखकर गाढ़ा पड़ जाता है। इस जहरीले पदार्थ को अरगट के नाम से जाना जाता है, जो मानव और पशुओं के लिए हानिकारक होता है। बाजरे की संकर किस्मों में यह रोग अधिक फैलता है। रोकथाम, फसल की बुआई उचित समय पर करें। अगेती बुआई करने से फसल में फूल आते समय तापमान कम नहीं होता और आर्द्रता भी अधिक नहीं होती, जिससे रोग का प्रकोप कम रहता है। सदैव प्रमाणित बीजों का ही उपयोग करें। उपयुक्त फसल चक्र अपनाएं। खेत में रोगग्रस्त बालियों को काट कर जला देना चाहिए। बीजों को दो ग्राम प्रति किलोग्राम बीज की दर से बाविस्टिन द्वारा उपचारित करके ही बोई। खड़ी फसल में रोग की रोकथाम के लिए बाविस्टिन जीरो पॉइंट एक प्रतिशत का दो से तीन बार छिड़काव करें। अब बात करते हैं बाजरे की पैदावार। यदि उपरोक्त आधुनिक विधि से बाजरा की फसल ली जाए तो सिंचित क्षेत्रों में इसकी उपज तीस से पैंतालीस क्विंटल और नब्बे से सौ क्विंटल सूखा चारा प्रति हेक्टेयर प्राप्त होता है और असिंचित अवस्था में बीस से तीस क्विंटल प्रति हेक्टेयर दाना व साठ से सत्तर क्विंटल सूखा चारा मिल जाता है। बाजरे का भंडारण, बाजरे के दानों को अच्छी तरह से धूप में सुखाएं और दानों में नमी की मात्रा आठ से दस प्रतिशत होने पर ही उपयुक्त स्थान पर भंडारण करें। अगर ये मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक व शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।